मेश, आज के दिन धार्मिक और आध्यात्मिक प्रवती में आपका समय व्यतीत होगा आज निर्न्याक्ता के कारण योग्या निर्न्या नहीं ले सकेंगे आज पैसी का लेंदेन टाल दें, तन मन में भै अनुभव होगा प्रिशब, आपके व्यपार में व्रिद्धी होगी साथ ही व्यपार के संबंद में सौदे लाबधायक सिद्ध होंगे आपकी आयका स्रोत बढ़ेगा, मित्रों और बुजुर्गों से लाब होगा उनके साथ आनंद के पल गुजार सकेंगे मित्थुन, आपकी शाररिक और मान से खुशी बनी रहेगी नौकरी या व्यवसाय में अपने परिश्रम का अच्छा फल प्राप्त कर सकेंगे परिवार में खुशी का महौल रहेगा, बिता की तरफ से लाब होगा कर्क, आज आपका भाग्य चमकेगा और आकस्मिक आर्थिक लाब प्राप्त होगा जो लोग विदेश जाने के इच्चुक हैं वो सफलता पास सकेंगे विदेश उसे अच्छे समाचार प्राप्त कर सकेंगे नौकरी में लाब होने की संभावना है सिंग, आज आपको स्वास्ते का ध्यान रखना पड़ेगा स्वास्ते की सुरक्षा के पीचे खर्च होने की संभावना है गलत मार्गी की तरफ प्रेरित नहों इसका ध्यान रखे पारिवारिक सदस्यों के साथ मतभेद हो सकता है कन्या, आज आप परिवार में आनंद के पल गुजार सकेंगे भाग्य आपके साथ है, आप समाज और लोगों में आदरपा सकेंगे मन और अंजन संबंदी मामलों में आप रुची लेंगे वहन और आप हुशनों की खरिदारी कर सकते हैं तुला, स्वास्ते अच्छा रहेगा बिमार व्यक्ति के स्वास्ते में भी सुधार होगा पारिवारिक सुख शान्ती बनी रहेगी कामकाज में सफल्टा और प्रशंशा दोनों से उत्सामें व्रिद्धी होगी मित्रों से मिलना होगा प्रिश्चिक आज यात्रा करने के लिए समय अनुकूल नहीं है स्वास्ते भी चिंता का कारण बनेगा संतान की चिंता रहेगी अपमानित होने का योग है इसलिए लोगों से बादचीत में ध्धान रखे आर्थिक योजनाय बनाने के लिए समय अनुकूल है धनू, आज भावनाओं का अतिरेक रहेगा और पारिवारिक चिंता से मानसिक तनाव की आशंका बनी रहेगी बेचैनी का अनुभव करेंगे, स्वास्ते खराब होने की आशंका है, मां की तबेद की चिंता हो सकती है मकर, आज आप अपने विरोधियों से विजय प्राप्त कर सकेंगे, नए काम की शुरुवात होगी उसमें सफलता प्राप्त करेंगे, शाररिक मानसिक स्वस्त्था बनी रहेगी, व्यपार में लाभ प्राप्त कर सकेंगे कुम्बू आपको मानसिक समस्याएं और उन्जन रहेगी निर्णे लेने में तकलीफ होगी वानी पर सयम नहीं रख पाए तो परिजनों के साथ मत्वेध होने की आशंका बनी रहेगी धार्मिक कामों पर खर्च होगा मीन आज आपको शाररिक मानसिक ताजगी और स्फूर्ती का अनुभव होगा उत्सा बढ़ेगा नए काम की शिरुवात करेंगे तो उसमें सफलता मिलेगी धार्मिक उदेशे से प्रवास होगा कुटुम के साथ स्वादिस्ट भोजन का आनंद ले सकेंगे